दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा double poultry farm के बारे में। जो ये आप देख रहे हो, ये एक शेड के ऊपर दूसरा शेड बनाया गया है। तो इसमें आप दो जगह पर मुर्गी पालन कर सकते हो, ऊपर भी और नीचे भी। तो इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या-क्या नुकसान है, तो नुकसान के बारे में भी हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो इस वीडियो में आपको double poultry farm की पूरी जानकारी हो जाएगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसको बनाने का तरीका। जो आप नीचे वाला शेड बनाओगे इसको बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनाना होता है और इसमें आप सीमेंट वाली शीट या मेटल वाली शीट का इस्तेमाल नहीं कर सकते। सबसे पहले आपको पत्थर का इस्तेमाल करना होगा या फिर नॉर्मल आप जिस तरह से घर बनाते हो इस तरह से भी बना सकते हो अगर आपका बजट अच्छा है तो। उसके बाद ऊपर वाले शेड को बनाने में आप सीमेंट वाली शीट का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन नीचे वाले शेड पर आपको ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा क्योंकि उसके ऊपर ही दूसरा शेड टिकेगा। और double poultry farm के आपको फ़ायदे भी बता देता हूँ मैं। सबसे पहला फ़ायदा है कि आपको कम जगह की ज़रूरत होती है। अगर आपके पास ज़मीन ज़्यादा नहीं है तो मैं आपको कहूँगा कि आप double poultry farm इस तरह से बना सकते हो। इसमें गर्मियों के मौसम में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। गर्मियों में फ़ायदा इस तरह से होगा क्योंकि गर्मियों में ज़्यादा धूप होती है तो जब वो शेड के ऊपर पड़ती है तो अंदर तपिश हो जाती है, अंदर का टेम्परेचर बढ़ने लगता है। तो जब आप डबल शेड का poultry farm बनाओगे तो ऊपर वाले शेड पर ही धूप पड़ेगी केवल, और नीचे वाला जो शेड रहेगा वो बिल्कुल ठंडा रहेगा गर्मियों के मौसम में। तो आप गर्मियों में भी मुर्गों को ज़्यादा बड़ा करके सेल कर पाओगे और ऊपर वाले फार्म में भी ज़्यादा गर्मी नहीं लगेगी क्योंकि वो ज़मीन के लेवल से काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई पर हो जाता है, तो उसमें हवा अच्छी तरह से लगती रहेगी। तो ये फ़ायदा है double poultry farm का। और इसके नुकसान के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके कुछ नुकसान भी हैं क्योंकि poultry farmer क्या करेंगे, वो तो एकदम बना देंगे double poultry shed, लेकिन उनको नुकसान का पता नहीं होगा। तो नुकसान के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। नुकसान ये है, जब आप ऊपर के शेड में मुर्गों को पालोगे तो उसको नीचे शिफ्ट करने में परेशानी होगी। जैसे मुर्गा आप गाड़ी में सेल कराओगे तो उसको गाड़ी को लोड करने में भी परेशानी होगी, तो उसमें टाइम ज़्यादा खर्च होता है और लेबर भी ज़्यादा खर्ची होती है। बस यही इसका नुकसान है। इसके अलावा बहुत सारे इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। और देखो, मैं ये मानता हूँ कि लेबर का ज़्यादा खर्च नहीं होता, क्योंकि अगर आप सही तरह से मुर्गी पालन करोगे तो आपका लेबर का खर्च भी बड़ी आसानी से उसी में ही मैनेज हो जाता है। क्योंकि देखो, मुर्गा अच्छी तरह से आप पाल सकोगे तो मुर्गे का वज़न अच्छा होगा, तो लेबर का इतना सा खर्च क्या आपको देखना। मैं तो आपको यही कहूँगा कि अगर आप poultry farm बना रहे हो, आपको ज़्यादा बड़ा poultry farm बनाना है या फिर ज़्यादा poultry shed बनाने हैं, तो आप double poultry shed बना करके देखिए, बहुत ही अच्छा आपको मैनेजमेंट लगेगा। और देखो, पर्दों का मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छा है।
नीचे के अलग हो गए, ऊपर के अलग हो जाएंगे। और ये रस्सियों से चल जाते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि आपको ऊपर ही चढ़ के पर्दे खोलने या बंद करने होंगे। रस्सियों से पर्दों को मैनेज किया जा सकता है। अंदर की तरफ रस्सियाँ हो जाती है, उनको खींच देंगे तो पर्दे बंद हो जाएंगे। इसी तरह से इसका पूरा मैनेजमेंट होता है। तो आगे अगर आपको इसके बारे में, खर्चे के बारे में जानना है, पूरी जानकारी दूंगा मैं आपको, तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो। और हमारे चैनल का नाम ध्यान रखें, Poultry गुरुजी। और आप हमें ये भी बताएं कि आप देश के किस हिस्से से हमारी वीडियो को देख रहे हो, आप कहां पर रहते हो, ये कमेंट करके आप बता दीजिए कि कहां-कहां से आप हमारी वीडियो को देख रहे हो। धन्यवाद।